कि और मनोरंजन आज की दुनिया का उभरता हुवा सबसे बड़ा व्यवसाय है यूट्यूबर नाम का व्यवसाय हमारे बच्पन में तो नहीं था आजकल यूट्यूबर है मैं तो बहुत यूट्यूबर से परचे थूँ बड़े अच्छी तरीके से दोस्त है मेरे कितना वह उनके सामने आई यस लोग भी सारे परिशाने कि हम क्यों आई यस बने यहीं बन जाते हैं वह एक एक महीने के दस लाग बीस लाग पचास लाग एक करोड़ तीन करोड़ रुपे कमाते हैं साथी प्रसिद्ध हैं बहुत ज्यादा ऐसी दुनिया कहां किसने देखी थी कोई कोई ट्विटर पर है कोई इंसा पर प्रसिद्ध है और अपनी भाषा की वजह से हैं अचा इंडस्ट्री में अंग्रेजी का बोल वाला ज्यादा है मैंने कुछ दिन पहले एक फिल्म में थोड़ा सा काम किया उस फिल्म का नम 12th fail है भी आने वाली एगले महीने 27 है और अपको बड़ी निराशा हो थोड़ा सा है तो मैं स्क्रिप्ट राइटिंग कर रहा था फिल्म हिंदी की है विदो दिनों चोपड़ा उस फिल्म के डारेक्टर है और प्रोडूसर भी तो उन्होंने मुझ से कहा कि स्क्रिप्ट हमने लेकिन फोड़ा सा काम करने की ज होता था उसमें फिर एमेंडमेंट्स होते थे सो बार तो फाइनल ही हुआ इंट्रेस्टिंग बात क्या है कि जब स्क्रिप्ट मेरे पास ही ओरिजिनल हिंदी भाषा में पर रोमन मिलिपी में थी एनि फिल्म में जैसे मानली सीन है कि मनोज के हाथ में दोनाली बंदूख है मुझे हिंदी रोमन लिपी में बड़ी बाधा होती है एक तो बात यहां से वहां हो जाती है जैसे कोई धर और धर का अंतर बताई नहीं सकता अगर मैं रोमन में लिखूँ कोई ऐसा शब्द हो जिसमें धर और धर में कन्फिजन हो जाए अब मैं कुछ भी करके नहीं समझ सकता कि डी एच ध है कि ध है क्योंकि वह लिपी मेरी भाष्टा के हिसाब से बनी ही नहीं है अब मैं रोमन में कितनी भी कोशिश करके लिखी नहीं सकता वह चीज़ और रेक्टर को बोलना क्या है बालक इदर आए बालक नहीं बोलते हैं अब मैं रोमन में कितनी भी कोशिश करके लिखी नहीं सकता वह चीज़ और रेक्टर को बोलना क्या है बालक सड़क नहीं लिख सकता हूं से आर एके या से डी एके कैसे लिखू या तो उस लिपी को उसके फॉनेटिक्स के हिसाब से चेंज करूं जो फिलोस्विमें करते भी है नहीं तो कैसे काम चले तो मैंने उनसे का मैंने का सर्फ मैं लेखिए मुझे वड़ी असुविधा होती च्टियेस में मैं देवनागरी में लिखूँआ और आप कहेंगे तो मैं उसको रोमन में कर दूँँगा पर पहली बार में आप मां मैं उत्रने दो उझे देवनागरी में लिखने दो तो उनको आश्र हुआ कि ऐसा भी होता क्योंकि उस इंडस्ट्री में आम तो पैसा नहीं होता है तो मैं देव नागरी में एक सीन लिखा लिखके भेजा नियम था कि मैं रोज रात को तीन बजे इमेल करता था मेरा शेडियूल से तीन बजे सोने का उनका सब पांच बजे उठने का तो पांच बजे उठके पढ़ते थे और छे वे तक कमेंट्स आयाते थे फिर मैं उठने के बाद उसको ठीक करता था तो जब पहली बार मैंने भेजा उनको हिंदी में सीन लिखके तो नेक्स वीडियो को हमारी चल रहे थी अब सोचिए विदो दिनो चोपड़ा जो की बहुत बड़े डिरेक्टर प्रोड्यूसर इस इंडस्ट्री गए पांच-छे लोग टीम में हैं बड़े-बड़े एसे लिख्यार एसी मज़ा होता है और बाठीी टीम को बोले कि तुम्हें इंग्लिश में करना वं करएंगे हमीं करेंगे पर पूरी फिल्म हिंदी में लिखी गई पश्टो शाना इस समय ऐसा करते हैं मेरे मित्रह को दिन पहले बता रहे थे कि उनकी स्क्रिप्ट अभी भी हिंदी में लिखी हुए आती है उनका तेवर है कि भी देवनागरी में पढ़ूँगा रोमन में नहीं आप पकड़ में आती है तो करते हैं उसमें मेरा जो कहना है व बेना किसी बज़े के